नए वीडियो में आपका स्वागत है अभी मोरबी में हूँ और ये मेरा ओठल है यहाँ पर जा मैं रुकावा हूँ यहाँ से इंट्री है और ये चाय वाले भाईया यहाँ पर इतना बड़ा पतिला में चाय बना रहे हैं तो आज इस वीडियो में हम मोरबी सिटी को देखने वाले हैं बने रहें पुरे वीडियो में और मेरे साथ इस वीडियो के इंजोई करें आए शुरू करते हैं और अभी यहाँ इस चौक पर आ गया हूँ यहाँ का पूरा मार्केट अभी इदर से चल किया हूँ मेरा ओठल जहां से मने वीडियो शुरू किया, उसी के आगे बस्टेंड है, नजदीक में ही, और उसके पास में ही ये चोक, यहां का, और ये सामने, गंटा गर, आए चलते हैं, इस चोक से यहां, इधर इस साईल में, वन वे हैं, खाल इधर से जा सकते हैं, आ नहीं सकते हैं, उदर से, और यह सामने टावर आईए और यह टावर जिसमें गड़ी बिल्कुल ठीक चल रही है और निचे से इसके रस्ता है निचे से गाड़ियां क्रोस होती है और यह यहां का पूरा मार्केट चारो तरफ बाइक्स खड़े हुए हैं और यहां पर यह जोक जाए पुलिस की डूटी है और इधर से यह ट्राफिक आ रहा है और इधर को ट्राफिक जा रहा है आईए और मार्केट में चलते हैं और यह टावर के निचे से निकल के इदर आए हैं इस मार्केट में तो यह सामने का पूरा मार्केट और यहां की गाए इस्पेशल होती हैं यह देखिया और इनके सींग जो है काफी बड़े-बड़े और आगे एक और टावर लिखाई दे रहा है आईए आगे चलते हैं और इधर एक और टावर यह यहां का पूरा मार्केट और इधर से अभी चल के आए हैं सामने यह टावर है आईए और आगे चलते हैं इसी मार्केट में अभी इस टाउर के नीचे से निकल के आए हैं और ये यहां इस साइड का पूरा मार्केट और ये पूरी हिसाब किताब देखें आप और आगे चलते आए और अभी इदर से इस मार्केट से चल के आए हैं तो ये यहां पर स्री राम महल मंदिर है यहांबर और ये बड़ा साथ टंकी और ये एक और गेट यहां बना हुआ बहुत सारे गेट यहां देखने को मिल रहे हैं आईए और आगे चलते हैं और ये इदर मंदिर से चल के आते हैं तो आगे ये जर्बार गड़ ओटेल है और ये साथ में यहां पर नदी है आईए और आगे चलते हैं और ये ओठेल काफी बड़ा है और ये इस नदी के किनारे पर ही बना हुआ है ये पुरा नदी का ही एरिया है आईए और आगे चलते हैं और अभी जो हमने ओठल देखा उससे हम इतने दूर आगे हैं इस नदी के किनारे किनारे और ये इधर जो ब्रिज दिखाई दे रहा था ये ब्रिज आगया और नीचे भी रोड है जो नीचे से टरनल बना हुआ नीचे से निकलती है और आगे लेकिन ये किसी कारणवस अभी बंद है और 2002 में बंद किया गया था उसके बाद 2022 में एक बार उपन करके वापिस बंद कर दिया गया और ये नीचे सीड़ियां क्योंकि यहाँ नीचे नदी जो इधर नदी है और अभी हम इसी के नीचे जो रोड आ रही है उसके उपर ही marriage है उसी marriage है और अभी जो हमाएै है यह ऑठल इदर के चल के आये थे और अगी हम ने देखा किसी के सामने यह है मंदिर काफी बड़ा मंदिर है यह लेकिन यह बंध है और अभी यह एक हेरिटेज है ग्रण्मेंट ही धया कि अंदूर किया स Хотя लॉकित ज्कान एक सिर्फार था मनित डेहां चोग करते हैं यहां और जैनि तकिर यह उतके अग्षे ने रहे फ़ते हैं कि यह घ्राइब है है और ये अभी हमने जो देखा हेरिटेज और शुरज अभी जा रहा है दिन डलने वाला है और ये मंदिर जो मैंने बताया आपको महादेव मंदिर और ये ब्रीज यहाँ इस नदी के उपर ब्रीज है आने जाने के लिए आईए और आगे चलते हैं इदर और अभी इदर से हम चलके आएं इदर एक ब्रीज जो था और ये इसके मंदिर के दूसरे किनारे पर आगे हैं और ये देखें बहुत बड़ा ये बनाया हुआ है और काफी मेहनत इसमें लगी हुई है ये इसके बारे में ज्यादा पता हो किसी को तो जुरूर आप बताएं कमेंट करके आईए और इदर आगे चलते हैं और यहाँ पास में ही थोड़ा आगे चलते हैं तो रेल्वे सेशन है और ये चोक है अभी हम इदर से चल के आई हैं आईए और आगे चलते हैं एक चीज की यहाँ दिक्कत जरूर हो रही है ये सिरफ गुजराती में ही लिखा हुआ है इंग्लिस या हिंदी इसके साथ नहीं है तो समझ में नहीं आता है जिनको गुजराती नहीं पता है जैसे मुझे नहीं आ कहीं साथ में होता तो अच्छा रहता है आईए आगे चलते हैं अभी इदर से चल के आए हैं और ये यहाँ देखें आप तो ये मौर का चोक यहाँ पर बना हुआ है त्टी उटी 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 जा रही है और ये यहाँ का पुरा व्यू है आईए इदर और आगे चलते हैं और ये मौर भी का पॉस्ट ओपिस स्पीड पॉस्ट पॉस्ट ओपिस है इसी रोड के उपर इदर से अभी हम चल के आए हैं और ये सामने मंदिर बड़ा सा जो हेरिटेज बना हुआ भी वो दिखाई दे रहा है दूर और इदर अभी हम आगे चलना है आईए चलते हैं अभी इदर इस मार्क अभी हम लेखाई और इदर इदर नवी आ रही है दो और इदर को जा रही एं पूरी गाँ आ OUT इस वीदियो को यहीं तक रखेंगी बहुत-बहुत बहुत धन्री बाद आपने पूरा वीडियो देखा अगले वीडियो में फिर आप से मिलेगी तब तक आप अपना और जै हिंज जै भारत